लेके हाजिर हूं मैं आपके आगे 17 मई 2020 के हरियाणा के करंट अफेयर। चलिए शुरू करते हैं। मेरा नाम है सुनील, स्वागत करता हूं आप सभी का मेरे YouTube channel StarEducationbySunilSir में। आप सभी को मेरी तरफ से प्यार भरी राधे राधे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दुनिया भर में कोरोना वायरस के केसेस देखते हैं। पहले सैंतालीस लाख सोलह हजार आठ सौ बत्तीस लोग कोरोना संक्रमित हो चुके हैं पूरी दुनिया में, और मौतों का आंकड़ा जो है वो अब 3,12,384 पहुंच चुका है। वहीं इस महामारी से ठीक होने वाले लोगों की संख्या जो है वो 18,10,000 से भी ऊपर गई है संख्या। और बात करते हैं अमेरिका की, तो अमेरिका के अंदर तो भाई 15 लाख प्लस हो चुके हैं अब ये केस, और मौतों का आंकड़ा जो है वो लगभग 90,000 पहुंचने वाला है। 2 नंबर पे स्पेन है, 3 नंबर पे रशिया है, 4 पे यूके है, 5 पे ब्राजील है, और इस लिस्ट में हमारा नंबर अब 11वें स्थान पे आ चुका है। इंडिया के अंदर जो है वो 90,000 प्लस आंकड़ा हो चुका है, 90,648 है एग्जैक्ट जब तक मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। एक दिन के अंदर सबसे ज़्यादा, मतलब यूँ कहिएगा अब तक में सबसे ज़्यादा केस अभी आज ही देखने को मिल रहे हैं। सैंतालीस सौ बानवे केस आए हैं एक दिन के अंदर, ऑलमोस्ट 5000 केस। और मौतों का आंकड़ा जो है वो 118 बढ़ के 2871 लोग मर चुके हैं। और 1 नंबर पे महाराष्ट्र है, 2 पे गुजरात है, 3 नंबर पे तमिलनाडु है। हमारे प्यारे हरियाणा के अंदर देखा जाए यही आंकड़ा तो 33 लोग और नए संक्रमित हो चुके हैं, 887 लोग जो हैं उनको कोरोना वायरस हो चुका है अब तक, और मौतों का आंकड़ा जो है वो 13 पहुंच चुका है। 1 नंबर पे गुरुग्राम है, 2 पे फरीदाबाद है और 3 पे सोनीपत है, फिर झज्जर नूह वगैरह हैं। पर गुरुग्राम हरियाणा के अंदर सबसे ज़्यादा हॉटस्पॉट सेंटर बना है, समझिएगा 193 केस वहां पे है। कल मैंने आपसे 5 सवाल पूछे थे, पांचों के जवाब ये हैं। पहला है दुर्वासा आश्रम हरियाणा के किस नगर में स्थित है? दुबलधन रोहतक इसका आंसर था। सुषमा स्वराज का संबंध हरियाणा के अंबाला से है। हरियाणा में रेडियो स्टेशन जो है पहला रोहतक में खुला था, हिसार में और कुरुक्षेत्र में 3 जगह है। हिसार में हालांकि एकमात्र दूरदर्शन केंद्र भी है। 2019 का मिस वर्ल्ड जो है वो किसने जीता था? टोनी एन सिंह ने जीता था, जमैका की रहने वाली है ये। ओपी जिंदल ग्लोबल निजी यूनिवर्सिटी जो है वो कौन से शहर में स्थित है? ये सोनीपत में स्थित है। इन पांचों के जवाब सही ये हैं। बहुत सारे बच्चों ने इनका जवाब दे चुके हैं ऑलरेडी कमेंट में। बड़ा अच्छा लगता है, कुछ बच्चे डेली देखते हैं, रेगुलर देखते हैं और रेगुलर कमेंट भी करते हैं। काफ़ी अच्छी बात है। ये मेरे लिए नहीं है, ये आप ही के लिए है, आप ही का स्टैटिक पोर्शन है, आप ही का जीके जो है वो काफ़ी अच्छा स्ट्रांग हो जाएगा, क्योंकि जीके एक ऐसा सब्जेक्ट है इसको जितना ज़्यादा बार पढ़ा जाएगा या उतनी ही बार जो है या उतना ही ज़्यादा अच्छे तरीके से जो है वो याद होने वाला है। ठीक है, तो चलिए पहला जो हमारा क्वेश्चन है कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने हाल ही में किन को लोन का लाभ देने का फैसला किया है। इन ऑप्शंस में से अभी हाल ही में मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने ठेके पर जमीन लेने वाले काश्तकार को जो है वो, वो लोन देने का लाभ जो है या फैसला जो है वो किया है। अब ये क्या बात है, वैसे क्या होता है जिनकी खुद की ज़मीन होती है हम अपनी ज़मीन पे लोन ले ले सकते हैं। एक किसान कार्ड योजना होती है, आप जानते होंगे किसान क्रेडिट कार्ड योजना, इसके तहत हम अपनी ज़मीन पे लोन ले सकते हैं पर एकड़ तकरीबन एक लाख रुपए या थोड़ा बहुत अप एंड डाउन जो भी है। लेकिन जो ठेके पे ज़मीन लेता है वो तो नहीं ले सकता। लेकिन अब से क्या होगा, जो लोग ठेके पे ज़मीन लेके उसकी बुआई वगैरह करते हैं वो भी लोन ले सकेंगे। बस गिरदावरी अगर काश्तकार के नाम हो जाती है तो जो मालिकाना हक होता है उसको भी मतलब जिसकी ज़मीन होती है उसको मालिकियत का भी डर नहीं होगा। तो इसके लिए एक अलग से एक्ट बनाया जाएगा और किसानों को जो है वो क्रेडिट कार्ड योजना के तहत ठेके पे ली हुई ज़मीन का ज़मीन पे भी लोन जो है वो मिल सकता है। ठीक है, अगले सवाल की बात करते हैं हम लोग। तो हाल ही में सीएम मनोहर लाल ने हरियाणा में 500 एफपीओ को बढ़ा के जो है वो कितना करने की घोषणा की है। तो अभी हाल ही में मनोहर लाल खट्टर ने सीएम ने 500 एफपीओ को बढ़ा के 1500 करने की घोषणा की है। बी ऑप्शन सही रहेगा इस क्वेश्चन का हमारा। अब ये एफपीओ क्या है? एफपीओ का फुल फॉर्म है फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन। अब ये एक टाइप का किसानों का एक ग्रुप होता है जिसके अंदर कृषि उत्पादन कार्य में जो है ये या उसकी गतिविधियां जो है उनको देखी जाती है। एग्जाम्पल से बात करते हैं कि दो एकड़ में कपास लगा रखी है तो उस कपास में किस प्रकार के रोग आ रखे हैं, किस प्रकार की स्प्रे हो रही है, कौन सा बीज है, अलग अलग दोनों बीज है तो उसको ग्रो कितना हो रहा है। ये एक गांव या फिर कई सारे गांवों के किसान जो है मिलके अपना एक ग्रुप बनाते हैं। ठीक है, तो उसके लिए जो है एक एफ पी ओ होता है, ये ऑर्गेनाइजेशन होती है। और पहले थी ये पाँच सौ थी, अब इन्हें बढ़ा के जो है वो पंद्रह सौ कर दिया गया है। ठीक है, हरियाणा के मछली पालकों को पीएम आर्थिक पैकेज से कितने करोड़ का फायदा होगा? तो हरियाणा के मछली पालकों को पीएम आर्थिक पैकेज का जो है वो 500 करोड़ का फायदा होने वाला है। ए ऑप्शन सही है, क्योंकि अभी हाल ही में बीस हजार करोड़ मत्स्य संपदा योजना के लिए जो है वो अलग से पैकेज दिया गया है और हरियाणा के मछली पालकों का लगभग इसमें 500 करोड़ रुपए का फायदा होने वाला है। हरियाणा के अंदर जो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट एरिया है उसके 22 जिलों में क्लस्टर भी बनाए गए हैं।
हाल ही में मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कब तक कॉलेज बंद रखने का फैसला किया है? तो भी जो कॉलेज बंद रहेंगे वो रहेंगे 25 जून तक जो है वो सारे के सारे कॉलेज बंद रहेंगे। 15 मई से लेके 25 जून तक जितने भी कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है, सब बंद रहेंगे ये, ठीक है। और यूँ मानिएगा जुलाई के अंदर तो पूरी पूरी संभावना है कि हम लोग लाइव मिल सकें सारे के सारे, ठीक है। हाल ही में शिक्षा विभाग ने स्कूलों में किसके आधार पर दाखिला करने के आदेश दिए हैं? तो अभी हाल ही में शिक्षा विभाग ने स्कूलों में एसआर नंबर के आधार पर दाखिला करने के आदेश दिए हैं। ए ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा। एसआर का मतलब होता है स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन नंबर। इसके आधार पे जो है अगली क्लास के अंदर उन्हें एडमिशन दिया जाएगा। पांचवीं से आठवीं कक्षा तक जो है एसआर नंबर पर। अच्छा, कोई स्कूल चेंज भी करना चाहता है तो उसको तो फिर एस एस एल सी होती ही है, स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट, इसी के नंबर के आधार पे ही जो है, मतलब कागज़ देने की ज़रूरत नहीं है। एग्जाम्पल आप समझ पा रहे होंगे, ये पहले क्या होता था, जैसे मतलब वो डॉक्यूमेंट एस एल सी ला के देनी पड़ेगी, लेकिन अब नहीं है। अब वो केवल उसका नंबर बता दीजिएगा या स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन केवल नंबर बता दीजिएगा, उसी से ही जो है वो एडमिशन हो जाएगा। ये हरियाणा के डिपार्टमेंट ऑफ स्कूल एजुकेशन की तरफ से घोषणा है। तो इसकी स्थापना हुई है 3 नवंबर 1969 को और चेयरमैन का नाम है डॉक्टर जगबीर सिंह। हाल ही में हरियाणा के किस खिलाड़ी का नाम अर्जुन पुरस्कार के लिए नामित किया गया है? ये इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखिएगा। अर्जुन पुरस्कार के लिए मनु भाकर और अभिषेक वर्मा, इन दोनों को नामित किया गया है। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक है। देश में खेलों के क्षेत्र में दिए जाने वाले सर्वोच्च सम्मान में से एक ये सम्मान है अर्जुन पुरस्कार। और मेरठ के जो युवा निशानेबाज है जिनका नाम है सौरभ चौधरी, और हरियाणा की मनु भाकर और अभिषेक वर्मा, और तमिलनाडु की उभरती निशानेबाज इलावेनिल वालारिविन, ठीक है। इनके मम्मियों को शर्म नहीं आती क्या इतने भयानक नाम रखते हुए? ठेडा मेडा सिंपल नाम रख लेती यार। चलो, ये वालारिविन जो है इनको अर्जुन पुरस्कार के लिए जो है वो नामित किया गया है। ये है मनु भाकर, ये एक हरियाणा में इनका जन्म हुआ है, झज्जर जिले की रहने वाली है ये। झज्जर का गोरिया गांव जो है इनका है। मनु भाकर ने आईएसएसएफ शूटिंग वर्ल्ड कप में 10 मीटर एयर पिस्टल में गोल्ड मेडल जीत चुकी है ये। 17 साल की है ये और 244.7 जूनियर विश्व रिकॉर्ड के साथ में इन्होंने जो है ये पदक जीता है। 3 साल के इंटरनेशनल कैरियर के अंदर मनु भाकर का ये 26वां पदक भी है। तो काफ़ी कम उम्र के अंदर उन्होंने काफ़ी सारे पदक जीते। अभिषेक वर्मा की बात की जाए तो दो अभिषेक वर्मा जो है ये भारत के लिए खेलने वाले एक तीरंदाज है। 2014 में इन्हें अर्जुन पुरस्कार के लिए सम्मानित किया गया, ठीक है। और अर्जुन पुरस्कार जो है वो खिलाड़ियों को दिए जाने वाला एक पुरस्कार है, भारत सरकार इसे देती है। इस पुरस्कार की स्थापना जो हुई थी वो 1961 के अंदर हुई है। देना ये, इसके लिए 5 लाख रुपए दिए जाते हैं, एक कांस्य की प्रतिमा दी जाती है इस टाइप की, और एक प्रशस्ति पत्र भी दिया जाता है। ऑनलाइन नेशनल वुशु चैंपियनशिप में हरियाणा के कितने खिलाड़ियों ने भाग लिया है? ऑनलाइन वुशु चैंपियनशिप में हरियाणा के 26 खिलाड़ियों ने भाग लिया है। डी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा। पूरी दुनिया में ये पहला मामला है जब वुशु नेशनल चैंपियनशिप ऑनलाइन आयोजित की गई है और वुशु एसोसिएशन ऑफ इंडिया के द्वारा इसे 15 मई से 18 मई तक जो है इसे ऑर्गेनाइज करवाया जाएगा। इसके अंदर हरियाणा के 26 खिलाड़ी होंगे और इसके मुख्य अतिथि का नाम जो है वो किरण रिजिजू जो है वो होने वाले हैं। अगले सवाल की ओर जाते हैं हम लोग। हरियाणा में कृषि ढांचे के लिए कितने रुपए तक के फंड का ऐलान किया गया है? तो हरियाणा में कृषि ढांचे के लिए 1 लाख करोड़ के फंड का ऐलान किया गया है। ए ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा। अंबाला एयरफोर्स में कितने राफेल फाइटर प्लेन तैनात किए जाएंगे? अंबाला एयरफोर्स में 2 राफेल फाइटर प्लेन जो हैं वो तैनात किए जाएंगे। बी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा। अंबाला में राफेल की कमान जो है स्क्वाड्रन 17 संभालने वाले हैं। 2 ही राफेल जो राफेल हैं उनकी तैनाती की जाएगी और लगभग 125 करोड़ रुपए का टेंडर जो है वो कंपनियों को दिया गया है इसके लिए, ठीक है। और बात की जाए तो स्क्वाड्रन 17 इसकी स्थापना 1951 के अंदर की गई थी और शुरू में इसे हैविलैंड वैम्पायर FMK 52 लड़ाकू विमानों की उड़ानों के लिए संचालित किया जाता था। अंबाला का जिक्र हुआ है तो मैप में अंबाला को देखिएगा। स्थापना 1 नवंबर 1966 को हुई है। क्षेत्रफल 1574 वर्ग किलोमीटर है। अंबाला का नाम ट्विन सिटी है, साइंस सिटी है और वैज्ञानिक उपकरणों की नगरी यानी कि अपरेटस सिटी भी है ये। अच्छा, चर्च है, सेंट पॉल चर्च है, हॉली रिमीडियर चर्च के नाम यहाँ पे फेमस है। हाल ही में हरियाणा कर्मचारी आयोग द्वारा किन पदों को दोबारा विज्ञापित किया गया है? री एडवर्टाइज कौन से आपके जो पोस्ट है उनको किया गया है? तो पीटीआई शिक्षक जो है, पीटीआई टीचर हैं, इनकी पोस्ट को री एडवर्टाइज किया गया है। डी ऑप्शन सही है। 1983 में पीटीआई शिक्षकों की भर्ती की प्रक्रिया को गलत बताते हुए इस भर्ती को दोबारा करने के जो है वो आदेश जारी किए गए थे। आ, थोड़े दिन पहले हाईकोर्ट में ये मामला भी आया था। अच्छा, हरियाणा कर्मचारी आयोग ने इस भर्ती को फिर जो है इसको एडवर्टाइज किया, लेकिन फिर अब ये एक टाइप से कहिएगा दुनिया ही बंद होगी, उस वजह से सब कुछ बंद हुआ, तो फिर से इसे दोबारा जो है री एडवर्टाइज किया गया है। वैसे शिक्षकों के रोजगार पर खतरे के जो बादल है वो मंडरा ही रहे हैं, कब से ही ये भर्तियां देखो है री एडवर्टाइज री एडवर्टाइज हो रही है, ठीक है। हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन है, इसका हेडक्वार्टर पंचकुला में है और चेयरपर्सन का नाम जो है वो भारत भूषण भारती है, ठीक है।
स्टैटिक जीके के पांच सवाल आप लोगों के लिए है। हरियाणा का निम्नलिखित में से कौन सा प्रकृति का भाग सबसे बड़ा है? रेतीला भाग बड़ा है या मैदानी भाग बड़ा है या शिवालिक की पहाड़ियों वाला या अरावली की पहाड़ियों वाला? हरियाणा के किस भाग में वर्षा ज़्यादा होती है? दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पश्चिम दक्षिण पश्चिम या उत्तर पश्चिम या उत्तर पूर्वी, ठीक है, और या दक्षिणी पश्चिमी भाग में। हरियाणा प्रदेश के किस जिले में सबसे ज्यादा वन है? हिसार, जींद, रोहतक और यमुनानगर। हरियाणा के रोहतक में निम्नलिखित में कौन सा खनिज पदार्थ पाया जाता है? चूना, अभ्रक, मैंगनीज और तांबा। और पांचवा सवाल है, हरियाणा प्रदेश के कृषि विश्वविद्यालय हिसार में धान का शोध कार्य जो है कब शुरू हुआ? उन्नीस सौ छियासठ, सत्तर, चौहत्तर और 89 में। इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। यही थे आपके हरियाणा के करंट अफेयर्स। कमेंट सेक्शन में इन क्वेश्चनों का जवाब दीजिएगा। हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, खुद भी खुश रहना और औरों को भी खुश रहने की वजह देना। धन्यवाद। Love you.